हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। wwe और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लाइक तक देखें बिना स्किप किए। WWE Raw में निराशा हाथ लगने के बाद Roman Reigns के भाई ने खोया आपा, Cody Rhodes को पांच शब्दों में भेजा बड़ा संदेश। जी हाँ दोस्तों, WWE Raw का मेन इवेंट इस हफ्ते शानदार रहा था। Roman Reigns और Cody Rhodes का आमना सामना हुआ। इस दौरान सोलो सिकोआ भी मौजूद थे। सिकोआ ने अब रोड्स को ट्विटर के जरिए मैसेज भेजा है। Roman Reigns और Cody Rhodes का सेगमेंट इस हफ्ते अच्छा चला। प्रोमो बैटल में इस बार रोमन के ऊपर कोडी भारी पड़े। रोड्स ने the bloodline को लेकर कुछ ऐसी बातें कही जो रेंज को बुरी लग गई। रेंज माइक फेंककर रिंग से बाहर चले गए थे। इसके बाद सिकोआ और कोडी का आमना सामना हुआ। रोमन ने सिकोआ को बाहर बुलाया। इस दौरान रोड्स ने सोलो से कहा कि वो उनके लिए तैयार नहीं है। जी हाँ दोस्तों, सिकोआ का गुस्सा आ गया। सिकोआ जैसे ही रोड्स को मारने गए उन्होंने किक मार दी। इसके बाद फिर से सोलो उन्हें मारने के लिए तैयार हुए। रेंज ने आकर सोलो को पकड़ लिया। रोमन ने सोलो को शांत कराया और अपने साथ ले गए। सिकोआ ने ट्विटर पर now we have a problem लिखा। इसके जरिए उन्होंने कोडी के ऊपर निशाना साधा। क्या WWE WrestleMania उनतालीस में Roman Reigns की जीत होगी? जी हाँ दोस्तों, रेसलमेनिया उनतालीस में Cody Rhodes और Roman Reigns के बीच मैच शानदार रहेगा। दोनों के बीच अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए मुकाबला होगा। यहाँ से एक बात समझ आ रही है कि मैच में सोलो सिकोआ का भी तगड़ा रोल रहेगा। वो मैच में दखलंदाजी कर कोडी के ऊपर हमला कर सकते हैं। The Uso शायद रेंज के साथ नहीं रहेंगे। उनका मुकाबला मेनिया में केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन के साथ होगा। Cody Rhodes को सोलो सिकोआ से सावधान रहना पड़ेगा। कोडी कई बार रेंज को हराने का दावा कर चुके हैं। रेंज की बादशाहत को वो इस बार ख़त्म कर सकते हैं। हालांकि ये काम उनके लिए बहुत कठिन होगा। wwe ने भी इस मैच के लिए कुछ ना कुछ सरप्राइज जरूर प्लान किया होगा। अब देखना होगा कि रेंज के ऊपर रोड्स जीत हासिल कर पाएंगे या नहीं। जी हाँ दोस्तों, wwe और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।